नमस्कार दर्शगो, मैं डॉक्टर सचिन जित्तावर, मैं एक हार्मोन रोग विशे शग्य हूँ, हमेशा कोई ना कोई नया विशे लेकर अपने यूटिप चैनल पे हमेशा आपके सामने आता हूँ, आपने उत्साह बढ़ाया, इसलिए सर्वत्थम आपको वीडियो अच्छा लगे, तो सब्सक्राइबर बेल पे जरूर लाइक करिए, जिससे हमारे सब्सक्राइबर बढ़ेंगे, हमारा उत्साह बढ़ेगा, बित्रो हम हमेशा नाना प्रकार से मदूमे से संब्सक्राइबर बाते करते रहते हैं, कि मदुमे के लाज कैसा होना चाहिए, डाइगनॉसिस कैसा होना चाहिए, फालो अप कैसा होना चाहिए, दवाईया कैसी होनी चाहिए, कौन कौन सी दवा लेने से क्या फायदा है तो क्या होता है कि मदुमे के मरीज हमारे पास आते हैं तो कुछ साल पहले की बात है मैं ऐसे ही मरीज देख रहा था तो बहार से हला आया कुछ ऐसा लगा कि कुछ मरीज दुखी है परिशान है हमारे पास chronic बिमारी वाले लोग आते हैं तो नाना प्रकर की परिशानिया रहती है तो मरीज के आने से पदारपंड से पहले हमें पता चल जाता है कि उनके पैरों के गुण कैसे है तो पता चला कि एक कोई senior professor आई है और अब वो retirement के दौर में है और आते आते उन्होंने मेरे staff से लड़ाई करी फिर आके मेरे सामने बैठी मैंने पूछा तो हर उत्तर का एक प्रत्यूत्तर था हर बात का एक काट थी वो बातों को काट लेती थी बातों को conversation हमारा जो समवाद है वो निरंतर होई नहीं पा रहा था कहीं न कहीं उनमें बहुत गुसा था कहीं न कहीं तुनक में राज़ी भी थी और कहीं न कहीं उनका ध्यान एक जिगा केंदरित नहीं हो रहा था पुले डॉक साब बहुत परिशान है तीन सो चार सो शुगर रहती है खूब सारी दवाईयां खा रहे हैं चालिस पचास यूनिट इंसुलिन रोज चल रहा है फिर भी देखिए शुगर देखो तो वही धाग के तीन पात धाई सो तीन सो मैंने विवेशना करी बाते करी बहुत मुश्किल था उन से बात करना क्योंकि वो हर बातों को एवरी स्टेट्मेंट है दग काउंटर स्टेट्मेंट तो ऐसी सिती में बड़ा मुश्किल हो जाता है में तो आपके साथ भी होता होगा कई बार ऐसी परिसीतियां देखते हैं ऐसे व्यक्ते तो आते हैं फिर भी मैंने सयम रखा क्योंकि आप हमारा तो रोज का काम है फि बड़ा मुश्किल से उनको बड़ा विश्वास हुआ कि वो किसके पास आ गई है और बहुत मुश्किल से उनको बनाया गया और वो मान गई तो पहली सिती में जब आई थी तो बहुत चिटचिड़ीं थी तुनक मिजाजी था बहुत जदा गुसा भी था बहुत डॉक्ट लड़ाई करें कि वेटिंग इतना लंबा हो रहा है पर इस बार ऐसा नहीं हुआ वो अराम से बैठती रही स्टाफ से भी प्यार महमबत से बात करती रही फिर मेरे पास आई तो फिर मेरे पास बैठते बैठते उन्होंने दो तिन मुझे मज़ाक वाली लहजे में भी बाते क करें और उनका मूड बिलकुल अलग था बहुत जोशी नहीं थी और कहीं कोई नकारत मकता नहीं जलग रही थी तो अब शुगर देखा तो शुगर इंसुलिन कम करने और दवा कम करने के बाद भी शुगर खाली पेट सौ के आसपास बरे पेट 180 के अंदर तो बुले डॉक सुलिन दोनों कम कर दिया और शुगर भी अच्छा आ रहा है तो यह दो मित्रो यह परसीती थी हाइपोग्लैसीमिया की जिसको हम क्लिनिकल पैक्टिस में बहुत इंपॉर्टेंट टूल मानते हैं और कभी भी आपको जब भी इलाज लिखता हूं मैं मेरे से बहुत से पिजबी हुंगे, मैं हमेशा कहता हूं कि कभी थंडा पसीन, घब्राहट, फर्थराहट, कपकपी हैं क्योंकि जब भी शक्र 17 के अंदर आएगी तब आपको यह प्र 시ती निर्मित हो सकती है. एसी परिसीति में आपको प्राथभी washing क्योंच कि उस समय कुछ मीठा कहाना है या भोजन करने का समय है तो भोजन करना है मिठा उस समय दवा बन जाएगी तो यह बात नहीं तो बोलेंगे आप डॉक साब वैसे तो मदू में आप बोलते हो कि मीठा नहीं खाना है और आप बोल रहें मीठा खाना है तो यह परिसिती ऐसी परिसिती विकट परिसिती है जहा आपका वैभार बिगड़ने लगता है, जीवन की आपकी जो निधी है वो आपका व्यक्तित्व है, व्यक्तित्व के जो रंग है, कि आप खुशनुमा व्यक्तित्व है, कि आप चडचड़े व्यक्तित्व है, ये भी इससे देधारित हो जाता है, और आपके लिए जीवन की सबसे बड़ी नीजी तो आपका व्यक्तित हुए है, आपके आसपास के संबन्ध है, आपके मित्र है, आपके रिष्टेदार है, सभी से रिष्टे बिगरने लग जाएंगे, अगर लगातार, शुगर कम होगा, और याददाश अगर कम हो गई, तो आपकी योगिता कम होगी आपके वेभार में अंतर आएगा, और आपके चेहरे की चमक भी कम हो जाएगी, इसलिए बित्रो, कभी भी डाइबिटीस के इलाज में, थंड़ा बसीना, घबराहट, थर्थराहट, कपकपी, बहुत तेज भूग लगना, ऐसा हो, तो यह शक्कर कम होने के लक्षन है, उस अगर बहुशी हो गई, तो तुरंट उस समय तो डॉक्टर के पास ही जाना पढ़ेगा, आसपास के नर्सिंग होम में जाना पढ़ेगा, और आप बोल सकते हैं कि डॉक साब हमारे घर के आसपास तो नर्सिंगों में इता है नहीं करीब, तब क्या करें, ले जाने तक, नरसों के रास्ते डेक्स्ट्रोस देंगे, मरीज बिलकूल ठीक हो जाएगा, तो हमें इस परिस्टियोंक से बचने के लिए, आपको हमेशा तयार रहना होगा, ये कहानी सुनी होगे न, सियार आया, सियार आया, जो बच्छमन में सुनाते थे, तो वो हर बारी बुला लेता तो गाम वाले जब सियार आता है, तो बचाने कोई नहीं आता, तो इस परिस्टि को समझते हुए, हमें हमेशा ध्यान रखना है कि कभी भी थंड़ा पसीना, घबराट, थरतराट, कपकपी हो, तो तुरंट मीठा खाना है, तो ये सियार आया वाली कहानी हमारे साथ नहीं ह होनी चाहिए, तो जब भी हमें आउशक्ता लगेगी, हम अपनी मदद स्वेहम करेंगे, जिससे शक्कर हमारी सामाने रखेंगे, आशा है, आपको मेरी बात समझ में आई होगी, धन्यवाद